सबसे पहले महामहिम पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। उम्मीदों का दिया जलाकर आया हूँ, इसे बुझा मत देना, किसी और की तरह हमें उलझा मत देना। उम्मीदों की दिया जलाकर आया हूँ, इसे बुझा मत देना, किसी औरों की तरह हमें उलझा मत देना। आरजू है आपसे nishikantDubey जी, आरजू है आपसे मेरी आवाज़ को ऊंचाई तक ले जाना, किसी सरकारी फाइल की तरह इसे दबा मत देना। नमस्कार, मैं हूं Anil Yadav. मैं एक माध्यम हूं, लेकिन यह आवाज़ उन तमाम हजारों लाखों स्टूडेंट्स का है जो रेलवे, ssc, banking या किसी अन्य तरह के जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं। सरकार हमसे कहती थी कि चीन के सामान को बहिष्कार करो। हमने चीन के सामान को बहिष्कार करने लगे, तब तक सरकार हमें ही बहिष्कार कर दिया। माननीय संसद महोदय जी, आप सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं और रहना भी चाहिए। देश के उन तमाम युवाओं के लिए आप एक प्रेरणा स्रोत हैं जो कठिन से कठिन या विकट से विकट परिस्थिति में भी डटे रहते हैं। आपसे ये गुजारिश करने का मेरा तात्पर्य, मेरा मकसद यही है, आपने देश की जनता का आवाज़ को सरकार तक सोशल मीडिया के द्वारा पहुंचाने का काम करते हैं और सरकार की बात को भी जनता तक पहुंचाने में आप बहुत आगे रहे हैं। हमेशा मैं आपके फेसबुक से या फिर ट्विटर पे या फिर हर जगह मैं आपको देखता रहता हूँ। उसी आशा और विश्वास को लेकर के हम आज उन तमाम साथियों और विद्यार्थियों के माध्यम से लाइव आकर के आपसे एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि जिस तरह से संथाल परगना की जनता का आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला, आज यहाँ की जनता, आज यहाँ का स्टूडेंट आपसे गुजारिश करती है कि हमारे मुद्दे को आप अपने social site Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter या फिर किसी अन्य सोशल मीडिया के द्वारा हम सबको मुद्दा को एक बार ज़रूर उठाएं। ये संथाल परगना की ज़मीन है, हमेशा क्रांतिकारियों और वीरों का ज़मीन रही है और I hope, उम्मीद करता हूँ इस आंदोलन में भी संथाल परगना के युवा आप जैसे तेज तरार और एनर्जेटिक नेता का साथ मिलेगा तो संथाल परगना भी इस आंदोलन में पीछे नहीं रहेगी। मुद्दा ये है कि सरकार सरकारी नौकरियों के लिए नोटिफिकेशन निकालकर फार्म भरने से लेकर के अंतिम परिणाम देने में सालों साल लगा देती है और क्वेश्चन पेपर आउट होने का चांस 110% लगा ही रहता है। क्वेश्चन पेपर आउट होना, रेलवे एसएससी में स्कैम होना, यह एक आम बात हो गया है, जिससे तेज तरार ईमानदार और गरीब गेरुआ स्टूडेंट नौकरी ले ही नहीं पा रहा है। वही नौकरी ले रहा है जो लफुआ ढेर तरह से व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में जुड़ा हुआ है और सोशल मीडिया का जैसे तैसे गलत तरीके से इस्तेमाल करके वो सोशल मीडिया से कहीं न कहीं उसको एग्ज़ाम की आधा घंटा या फिर दस मिनट पहले उसको क्वेश्चन का आंसर मिल जाता है। सरकार की नीति तो देखिए, एक आम चुनाव में 55 से 60 करोड़ जनता भाग लेती है, जिसे कुछ ही महीने में इलेक्शन का डेट, इलेक्शन का परिणाम दे करके पूरी तरह से फाइनल करके एक नई सरकार का गठन कर लेती है और ज़रूरत पड़ने पर सरकार खरीद बिक्री में भी पीछे हट नहीं हटती है। लेकिन सरकारी नौकरी के लिए एग्ज़ाम लेने के लिए सरकार के पास कोई नीति नहीं है। पहले जो फॉर्म हम स्टूडेंट मात्र एक से डेढ़ सौ रुपये में भरते थे, आज उसको भरने में एक हज़ार रुपया लग रहा है। वो गरीब गेरुआ मजदूर जो किसी तरह से कहीं से छोटा मोटा ट्यूशन पढ़ा करके या फिर किसी भी तरह से अपना रोजी रोटी चलाता था, किसी छोटे शहरों में रूम रेंट लेकर के रहता था, वो हज़ार रुपया फॉर्म भरने के लिए कहाँ से लाएगा। मुद्दा ये है सर कि पिछली रेलवे का जो बहाली आई है उसमें सरकार लगभग ढाई करोड़ स्टूडेंट से साढ़े चार सौ रुपया करके पैसा वसूली है, जो चुनाव के ठीक पहले वो फॉर्म निकाला गया था। मेरा मतलब ये है, जनता साफ साफ ये कह रही है, मैं खुद कह रहा हूँ, इस बात से मैं खुद एग्री हूँ कि चुनाव कराने के लिए आम जनता से सरकार रेवेन्यू कलेक्ट करती है। रेवेन्यू कलेक्ट हो गया, चलिए हो गया, लेकिन डेढ़ से दो साल हो चुका है, ना ही प्री का कोई डेट आया है, कुछ उसका लेखा जोखा है ही नहीं। जब जब छात्र बोला है, देश का सिंहासन डोला है। सांसद महोदय जी, देश को एक बहुत बड़े जन आंदोलन से बचा लीजिए। आज ये लड़ाई ट्विटर पर है, फेसबुक पर है, यूट्यूब के माध्यम से है, लेकिन जिस दिन स्टूडेंट सड़क पर उतर आएगी, दिल्ली में पैर रखने का भी जगह नहीं मिलेगा। भारत के इतिहास में इस तरह से छात्रों के द्वारा किया गया आंदोलन बहुत सारा भरा पड़ा है। मैं डिस्कस करने लगूँ तो टाइम कम पड़ जाएगा। इसलिए उस तमाम मेरे साथियों और विद्यार्थियों का एक बार फिर से मैं शुक्रगुजार करता हूं जो आज का जो इशू है, speak up for railway SSC students is going on trending one on Twitter. मेरे प्यारे साथियों और विद्यार्थियों, मैंने तो अपना काम कर दिया, अब आपकी बारी है। ये वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और जो चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इतना शेयर करें ताकि ये वीडियो जिनके लिए मैं बनाया हूँ, मैं तो टैग कर ही दूंगा, मैं तो वहाँ तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा ही। आप लोग से भी निवेदन है, आप लोग से भी गुजारिश है, इस वीडियो को सांसद महोदय हमारे nishikantDubey तक पहुंचना चाहिए और I hope वो इस मुद्दे पर ज़रूर कुछ न कुछ ज़रूर करेंगे। चलिए साथियों, यहाँ वीडियो को विराम देता हूँ। जय हिंद।